नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, एमपीसी बेसिक इस यूट्यूब चैनल पर मैं रूपाली गिरी आपका स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम CTET के बारे में और उसमें जो EVS के क्वेश्चन होते हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। ज़्यादा समय बिताते न हुए हम लेक्चर को स्टार्ट करती है। देखिए, पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? आपको सही कथन पूछा हुआ है। तो देखिए, कथन है फर्स्ट, खाद्य पदार्थ, यहाँ पे पदार्थ डबल हुआ है, खाद्य पदार्थ से जीवों को ऊर्जा प्राप्त नहीं होती। सेकंड है, भोजन से प्राप्त ऊर्जा शारीरिक क्रिया के लिए उपयोगी होती है। थर्ड है, पादप उत्पादक खाद्य पदार्थ का एकमात्र स्रोत है। और फोर्थ कथन है, मनुष्य अपनी ऊर्जा का उपयोग सांस लेने व चलने में नहीं करता है। तो आपको सही कथन पूछा है तो इसका सही आंसर है वो है भोजन। सेकंड ऑप्शन है, भोजन से प्राप्त ऊर्जा शारीरिक क्रिया के लिए उपयोगी होती है। ये कथन सही है। ये गलत है, ये भी गलत है और ये भी गलत है। तो आपका सही कथन होगा ऑप्शन नंबर सेकंड। इसके बाद का क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी सुमेलित नहीं है? आपको कुछ जोड़ियां दी हुई है, आपको वो सुमेलित करनी है। देखिए, पहली जोड़ी है फल काजू, सेकंड है सब्जी बैंगन, थर्ड है अनाज सोया और फोर्थ है मसाला सोंड। सुमेलित नहीं है पूछा है, सुमेलित कौन सी है कौन सी नहीं है ये पूछा है। तो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर थर्ड, अनाज सोया, ये सुमेलित नहीं है, गलत है पर आपका ये आंसर होगा। इसके बाद का क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए। दो कथन दिए हुए आपको, उस पर विचार करके आपको सही कथन बताना है। देखिए, फर्स्ट ए कथन है, जंतुओं से प्राप्त होने वाले उत्पादनों में मांस, मछली और अंडे प्रमुख है। बी कथन है, दूध हमें गाय, भैंस, बकरी और शुतुरमुर्ग से प्राप्त होता है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? सही कथन आपको पूछा है तो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, केवल एक कथन है वो सही है, ये गलत है, इसलिए आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। इसके बाद का क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। यहाँ पे भी आपको जोड़ियाँ लगानी है। तो देखिए, यहाँ पे स्रोत दिए हुए है और यहाँ पे खाद्य पदार्थ है, तो आपको वो जोड़ी लगानी है। देखिए, स्रोत में है पौधे, बीज, पत्ती, पत्तियां और खाद्य पदार्थ में चाय, साग, कॉफी और तेल। तो आपको सुमेलित करना है। तो पौधे किस में आते हैं? पौधे आते हैं तेल, तेल में, बरोबर, राइट। इसके बाद बीज, बीज किस में आता है? बीज आता है कॉफी, कॉफी के बीज आपने सुना होगा। पत्ती, पत्ती किस में आती है? वो आती है साग में, और पत्तियां चाय में। तो आपका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सेकंड। देखिए, ऑप्शन नंबर सेकंड ये आपका आंसर होगा। इसके बाद का क्वेश्चन देखिए, पोषक तत्व शरीर के लिए कैसे उपयोगी होते? तीन कथन दिए हुए आपको। एक कथन है, ए आहार व ऊर्जा की पूर्ति करते हैं, बी शरीर के विकास में सहायक होते हैं, सी सूक्ष्म पोषक तत्व पूर्ति अच्छे स्वास्थ्य के लिए हानिदायक होता है। उपरोक्त में से कौन से कथन सत्य है? सत्य कथन पूछा है तो इसका सही आंसर है ओ है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ए और बी, यानी ए और बी ये दोनों कथन सही है, ये गलत है, इसलिए आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। इसके बाद का क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सी सुमेलित नहीं है? सुमेलित नहीं है पूछा है। देखिए यहाँ पे स्रोत दिए हुए हैं और यहाँ पे है तो पोषक तत्व। स्रोत में दिया है मीट, अंडा, बादाम, ताजे फल। तो आपको सुमेलित नहीं है ये बतानी है, तो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, मीट और कार्बोहाइड्रेट ये सुमेलित नहीं है, इसलिए आपका आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट। ये दोनों सुमेलित है। अंडा, अंडे से प्रोटीन मिलता है, बादाम से वसा, ताजे फल से रेशे मिलते हैं, ये सही है। पर मीट से कार्बोहाइड्रेट मिलता है, ये गलत है, पर आपका आंसर यही होगा। इसके बाद का क्वेश्चन देखिए, निम्न निम्नलिखित में से किस वर्ग में प्रोटीन की प्रचुरता है? कुछ वर्ग दिए हुए इसमें प्रोटीन की प्रचुरता किसमें अधिक है ये बताना है आपको। यहाँ पे ऑप्शन फर्स्ट दूध, आम, गाजर, सेकंड है अंडा, मटर, मछली, थर्ड है सोयाबीन, चना, मक्का और फोर्थ है सेब, दही, मांस। तो इसका सही आंसर है ओ है ऑप्शन नंबर फोर्थ, सेब, दही, मांस, ये आपका आंसर होगा। इसमें प्रोटीन की प्रचुरता रहती है। इसके बाद का क्वेश्चन देखिए, यदि एक अध्यापक आलू, चावल, ब्रेड, शक्कर के उदाहरण का सहारा लेता है तो वह क्या पढ़ाना चाहता है? ऑप्शन देखिए, first vitamin, second carbohydrate, third protein और फोर्थ है खनिज लवण। तो वो अध्यापक क्या पढ़ाना चाहता है? वो पढ़ाना चाहता है खनिज लवण ये, इसलिए वो आलू, चावल, ब्रेड, शक्कर का उदाहरण दे रहा है। इसके बाद का क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित को सुमेलित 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 कीजिए। यहाँ पे प्रोटीन दिए हुए और यहाँ पे उनके कार्य दिए हुए। परिवहन प्रोटीन है, संकुचन प्रोटीन, संरचनात्मक प्रोटीन और रक्षणात्मक प्रोटीन। ये प्रोटीन के चार प्रकार दिए हुए और यहाँ पे उनका कार्य दिया हुआ है। तो आपको क्या करना है, उनको सुमिलित करना है। यहाँ पे संक्रमण से बचाव कौन सा प्रोटीन करता है, ऊतक निर्माण कौन सा प्रोटीन करता है, चलन हेतु कौन सा कौन सा प्रो, प्रोटीन है और हीमोग्लोबिन का परिवहन कौन सा प्रोटीन करता है, ये आपको बताना है। तो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नहीं है तो आपको परिवहन प्रोटीन क्या करता है, वो करता है ऊतक निर्माण। और संकुचन प्रोटीन क्या करता है, चलन हेतु होता है। संरचनात्मक प्रोटीन क्या करता है, हीमोग्लोबिन का परिवहन करता है। और रक्षणात्मक प्रोटीन क्या करता है, संक्रमण से बचाव करता है। इस तरह ये सुमेलित हो जाएगी। इसके बाद का क्वेश्चन देखिए, भोजन में आयोडीन की सूक्ष्म मात्रा आवश्यक होती है। ऑप्शन देखिए, इसके सेवन से व्यक्ति मानसिक रूप से क्षीण नहीं होता। सेकंड ऑप्शन है, आयोडीन का सेवन करने से घेंघा रोग नहीं होने की संभावना नहीं रहती है। थर्ड है, दोनों ही कथन सत्य है। और फोर्थ है, दोनों ही कथन असत्य है। तो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, इसके सेवन से यानी आयोडीन के सेवन से व्यक्ति मानसिक रूप से क्षीण नहीं होता, ये इसका आंसर होगा। इसके बाद देखिए मैंने आपको क्या रोग दिए हुए और उपचार दिए हुए। अब यहाँ पे मैंने कुछ प्रमुख रोग एवं उनके घरेलू उपचार कौन से हैं ये बताया। आपको तो पता है भारत में प्राचीन काल से बहुत सारे रोगों का घरेलू स्तर पर ही समुचित उपचार किया जाता है। उनमें से कुछ वर्तमान में ही प्रचलित है जिनका विवरण निम्नलिखित है। देखिए रोग दिए हुए और उनका उपचार दिया हुआ है। ये देखिए आम बुखार, आम बुखार पर आपको क्या उपचार करना चाहिए, मेथी की चाय पीनी चाहिए। इसके बाद घाव होता है, घाव लगने पर आपको क्या करना चाहिए, हल्दी का लेप लगाना चाहिए। इसके बाद है मोच, मोच आने पे आपको क्या करना है, हल्दी और चूने का लेप लगाना है। पेट दर्द होने पर आपको उपचार में क्या करना है, हींग अजवाइन का यूज करना है। इसके बाद है आँख, आँख में जलन होने के बाद आपको क्या करना है, खीरा चाय पत्ती की पट्टी आँख पर लगानी है। वैसे ही आँख में सूजन आने पे आपको क्या करना है, धनिए के बीज, बीज पर बीज लगाना है। इसके बाद दांत दर्द हो रहा है तो आपको क्या करना है, हींग का चूर्ण और लौंग का तेल लगाना है। इसके बाद गला खराब होने के बाद आपको क्या करना है, अदरक और गुड़ खाना है। इसके बाद बदहजमी होने के बाद सौंफ खानी है। इस तरह हमने कुछ प्रमुख रोग और उनके घरेलू उपचार देखे। इसके बाद है आपको पता है कुछ राज्य दिए हुए हैं उनके खाद्य पदार्थ कौन से हैं आपको इसमें बताया है। देखिए आपको पता है कि भारत में भिन्न भिन्न क्षेत्रों में भिन्न भिन्न प्रकार के व्यंजन खाए जाते हैं। किसी क्षेत्र का खान पान उस क्षेत्र के खान पान से आसानी से उपलब्ध हो जाता है। उस खाद्य पदार्थ का जो क्षेत्र विशेष संस्कृति में महत्व इत्यादि निर्भर करता है। जैसे कि तटीय क्षेत्रों में निवास करने वाले लोग मछली, चावल आदि खाते हैं। वैसे ही दक्षिण भारत के लोग क्या खाते हैं, नारियल का प्रयोग अपने भोजन में विशेष रूप से करते हैं। वैसे ही उत्तर भारत में जो लोग रहते हैं वो रोटी खाना अधिक पसंद करते हैं। वैसे ही देखिए बिहार में, बिहार में जो व्यंजन होता है वो क्या होता है, लिट्टी चोखा, खूबी की लाई, चावल दाल।
वैसे गोवा में कौन सा व्यंजन या खाद्य पदार्थ चलता है? मछली, यानी नारियल का तेल में बनी मछली ज़्यादा खाई जाती है। वैसे ही हरियाणा में बाजरा खिचड़ी, कड़ी पकौड़ा। गुजरात में क्या खाया जाता है? ढोकला, खांडवी, लेमन राइस। ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। वैसे ही असम, असम में क्या खाया जाता है? मसूर टेंगा यानी मछली, बांस, चावल। वैसे ही जम्मू कश्मीर में तबक भाजी, कलाड़ी पनीर, राजमा, कहवा। मध्य प्रदेश में क्या खाया जाता है? भुट्टे की खीर। झारखंड में रुगड़ा मशरूम, मड़ुआ रोटी ये खाई जाती है। वैसे ही नागालैंड में क्या खाया जाता है? बांस के कापल, मोमोज। महाराष्ट्र में शाकपुरी, बड़ा पाव, पाव भाजी। पंजाब में क्या खाया जाता है? सरसों का साग, मक्के की रोटी। वैसे ही उड़ीसा में छेना पोड़ा। राजस्थान में क्या खाया जाता है? राजस्थान में मलाई घेवर, चूरमा बाटी। मेघालय में तुकतप, मछली की चटनी। पश्चिम बंगाल में क्या खाया जाता है? दाब झिंगरी, झींगा, रसगुल्ला और संदेश। वैसे ही छत्तीसगढ़ में खाया जाता है लाल चिट्टी की चटनी। वैसे केरल में क्या खाया जाता है? अवियल, मिश्रित सब्जी होती है वो केरल में खाई जाती है। वैसे ही टैपियोका। त्रिपुरा में क्या खाया जाता है? बेरमा यानी मछली। इस तरह हमने क्षेत्रीय व्यंजन देखे, राज्य और उस राज्य में कौन से व्यंजन खाए जाते हैं या खाद्य पदार्थ खाए जाते हैं, ये देखिए। देखिए ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। अभी हम लेक्चर यहाँ पे ही स्टॉप करते हैं। धन्यवाद।